घर में किसी भी जानवर का अनायास आना कुछ सुब या फिर कुछ असुब संकेत हो सकते हैं इसी प्रकार देखा जाता है कि कववा यदि घर में आकर अगर आपके घर में आकर बोले तो यह जीवन के लिए जो है कुछ नकुछ सुब या फिर कुछ नकुछ अशुब संकेत माना जाता है तो चलिए आईए आज के इस वीडियो में आज हम जानते हैं कि घर में कववा का आना कौन सा सुब संकेत देता है और कौन सा अशुब संकेत देता है जो की बहुत ही ज़्यादा काम की है और आपके रेगुलर लाइफ में ये घटनाए घटती ही रहती है आप भी बोले बाबा के भक्त हैं तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना चलिए ज़्यादा देर नहीं करते हैं आम लोग जानते हैं वो दस कारण दो दस संकेत सुबसंकेत और असुबसंकेत जो बहुत ही आपके लिए काम की होने वाली है यात्रा पर निकलते समय घर में कववे का आना ये एक संकेत होता है यदि आप किसी बड़ी यात्रा पर जाने वाले है और आपके घर में कववा आकर जोड़ जोड़ से बोले तो इसका मतलब य कि आपकी यात्रा सफल होने वाली है दरसल इस ये इस बात का भी संकेद आपको देता है कि आपके जीवन में कोई बड़ा बदलाव आने वाला है जो आपके लिए सुभ होगा यदि कवा यात्रा पर जाने वाले व्यक्ति की मुह की तरफ बोले तो आपकी किसी अभिन्य मित् मिलने वाले हैं यदि कोई किसी नौकरी के इंटरव्यू के लिए जा रहा है और घर से निकलते समय कवा बोल कर पश्चिम दिसा की और उड़ जाए तो समझ लो कि कारे में निश्चित ही आपको सफलता मिलने वाली है दूसरा जुन्ड में कवे का आना यह भी एक संकेत होत यह इस बात का संकेत भी हो सकता है कि आपके परिवार में कोई बड़ा संकट या फिर कोई बड़ी विमारी आने वाली है खास तोर पर इस तरह के संकेत घर के मुख्या के लिए अच्छे नहीं माने जाते हैं तीसरा दक्षिन दिसा में कवे का बोलना यह भी एक आपको संक संकेत है यदि आपके घर में कवे दक्षिन दिसा की बैठ कर बोलता है तो यह एक आपसे नाराज है और घर में पित्री इत्री दोस भी हो सकता है चौथा कव्वे का सरीर पर बैठना यह बहुत ही सामानुन नहीं है कभी कभी किसी के साथ गटना घढ़ती लेकिन यह भी एक संकेत आपको मिलते हैं इससे भी तो अगर आप कभी भी अनायास ही आपके सरीर पर कववा अगर बैट जाए तो यह एक बड़ा अपसकुन मना जाता है और यह इस बात का संकेत देता है कि आपको मांसिक तनाव मिलने वाला है आपके कैरियर में आपको कोई भी खाने की सामगरी अगर रखते हैं और कववा आकर उससे खा लेता है तो समझ लिजए कि आपकी कोई मनो कामनाय पूरी होने वाली है आपको धनलाव होने वाला और किसी बड़े काम में आपको सफलता मिलने वाली है दरसल कववे का रुटी खाना इस बात का ही संके से हो पाता है लेकिन अगर ऐसा किसी के साथ अगर होता है तो समझ लो की एक संकेत है अगर आपके घर में कभी भी कोई कहीं भी कववे का अंडा मिल जाए तो आपके लिए अत्यांती सुभ संकेत माना गया है दरसल माना गया है कि कववे का अंडा इस बात को दिखाता है कि आपके घर में कोई बड़ी खुश खबरी आने वाली है, अगर आप संतन प्राप्ति की एक्षा रखते हैं, तो हो सकता है कि आपके घर में वो संकेत आपको मिल रहा है, और समझ लेजिए कि यह बहुत ही जल आपके घर में किलकारिया गुंजने वाली है, सातवा, कववे का पानी पीना, यह भी एक संकेत है, यह बहुत लोगों को दिखता भी है, अगर आप घर की छत में या बालकनी में पानी रखते हैं और कववा आकर यह पानी पी ले, तो समझ लेजिए कि आप बहुत जल्दी ही, बहुत जल्दी माला माल होने वाले हैं, वैसे गर्मियों के म यह बिलकुल भी ठीक नहीं है, यह इस बात का संकेत देता है कि आपके घर में कोई बड़ी घटना होने वाली है, जो आपके जीवन में नकर आतमक बदलाव ला सकती है, इसके लावा घर में बीमार कववा आकर बैठे, तो यह भी बीमारी का संकेत आपको देता है, नवा नाइंत वाला, जोडे में कववे का आना भी एक बहुत ही बढ़ियाँ संकेत है, बहुत ही अच्छा संकेत है, इससे समझ लो कि आपके घर में जल्द ही सहनाही बजने वाली है। दसवा, प्रात्यकाल उत्तर या फिर पूरव दिशा में कववे का बोलना, यह भी बहुत बड़ा संकेत होता है। हुए काम बनाने में मदद करने वाली है, वैसे लोग, तो ऐसे ही हम अपने आपको इस वीडियो में आज 10 कववा, कववा से जुड़ी 10 सुभ संकेत आपको बताया है, तो आपको यह वीडियो कैसा लगा, बताना नीचे कमट कर करो, इस वीडियो को यार शेयर करो, वाटस कर दो, कर दो अपको अपको करना नीचे कर दो दो कर दो कि एस वीडियो कर दो कर दो वीडियो क वीडियो में आपको शेश। झाल झाल